हेलो गाइस के से उसकते हैं आज वे को नहीं वीडियो के साथ वापिस और आज चुके हैं साउथ की पांच और फिल्म है जो कि अप पूरी तरीके से हिंदी में डब होकर रिलीस हो चुकी हैं सो गाइस वो कौन-कौन सी फिल्म है यूटीब पर कैसे देखना है सभी complete details आप सभी को इस वीडियो में मिल जाएगी और वीडियो स्टाट करने से पहले आज मैं आपसे एक बात वोलना चाहूँगा कि यार जिन लोगों ने अभी तक हमारे टेली ग्राम चैनल को जोईन नही लिंक आप सभी को description box में भी मिल जाएगा या फिर आप टेली ग्राम पर जाकर हुजेफा न्यूस वाला सर्च करके भी ढून सकते हैं तो जाहिए फटा पर टेली ग्राम चैनल को जोईन कर लीजिए तो गाइस नमबर 5 पर 4.6 MDP rating के साथ आती है जेक एंड दानियल जो कि 2019 म में तो एक बिजनेसमें होता है लेकिन राथ होते ही वह एक चौर बन जाता है लेकिन उसके अंदर खास बात यह होती है कि वह चौरी उनी लोगों की ऐतो है जो पर पकरता है वो देखना इस film में काफी इंट्रेस्टिंग होता है फिल्म बड़िया है अगर आपको हाइस्ट और रोग्री जैसी फिल्म में देखना पसंद दे तो आप सभी को यह film काफी पसंद आने वाली है फिल्म के रीटोल में आप सभी को अरजुन सरजा और दिलीब देखने को मिलते हैं फिल्म बढ़िया अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा थो वैसे तो ये फिल्म की हिंदी डबिंग काफी पहले ही complete हो चुकी थी और ये फिल्म रिलीस हो चुकी थी लेकिन ये फिल्म अभी तक यूटीब पर officially नहीं रिलीस वी थी जो कि 2021 में रिलीस भी जबरदस पॉलिटिकल ड्रामा थिलर मूवी थी भागी जाए गर इस फिल्म की स्टोरी लाइन के बारे में तो गाइस इस फिल्म की स्टोरी लाइन में आप सभी को देखने को मिलेगा एक धर्मी राजनेता जो की एक अलग तरह की विचार धारा को फॉलो करता है लेकिन उसके चलते उसके उपर कुछ लोग जो होते हैं वो उसके उपर एक आरोप लगा देते हैं कुछ संगीन आरोप तो guys वो आरोफ क्या होता है क्या वो आरोफ सही होते है क्या उसे justice मिलती है या नहीं इसके अलाओ और भी काफी सारी चीजे इस film में आप सभी को देखने को मिलने वाली है यह film बढ़ी है अगर आप सभी को political drama thriller movies देखना पसंद दे तो यह film आप सभी को ज़रूर देखना चाहिए इस film के retool में आप सभी को ममूती नजर आने वाले है तो guys अगर आप इस film को देखना चाहते हो तो यह film YouTube पर आप सभी को officially नहीं मिलेगी अन-officially मिल जाती है तो एक बार search करके देख लेना अगर नहीं मिलती है तो टेलीग्राम पर यह movie अविलेबल है जाकर देख सकते हो नमबर 3 पर 7.8 MDP rating के साथ आती है गुरू थी जो कि 2021 में release भी जबरतस्ट thriller movie थी बात कीजा अगर इस film की storyline के बारे में तो guys इस film की storyline के बारे में थोड़ा भी कुल कर नहीं बता सकता क्योंकि आपके लिए spoiler हो जाएगा इसलिए इस film की storyline के बारे में कुछ basic detail थी मैं आप सभी को देना चाहूँगा तो guys इस film की storyline गुंते हुए नजर आती है एक family के around जहां पर एक इबराहिम नाम का बंदा होता है जो कि यह पहाड़ों में रहता है और वहां पर रहकर अपने कुछ पीछे हुए अपनी life में कुछ पीछे हुए incident को फुलाना चाहता है जिस incident के बदेवलत उसने काफी कुछ अपनी life में खो दिया है तो guys उसने क्या का खोया है और इसकी अलावा film में और भी बहुत सारी चीजे देखने को मिलती है और इस film में सबसे खास बात होता है पुरुथवी राज सुकुमन जी हाँ दोस्तों काफी जबरदस एक्टिंग है इस movie में मुझे काफी ज़्यादा जबरदस लगी यह film काफी बढ़िया है 7.8 mdb rating के हिसाब सही आप पता लगा सकते हो कि film कैसी रही होगी यह film काफी जबरदस एक कुछ हटके आप सभी को इस movie में देखने को मिलने वाला है अगर आप इस film को देखना चाहते हो यह film अन ओफिसली डब हुई है यहाँ यह film अन ओफिसली लेकिन प्रोपर स्टूडियो से डब हुई है इसलिए इस film की चो डबिंग है वो भी काफी जबरदस ए अगर आप देखना चाहते हो तो लिंक आप सभी को डिस्रिप्शन बोक्स में दे रखा है नमबर टू पर 8.2 IMDb रेटिंग के साथ आती है मेराइस मेराइस जो की 2021 में रिलीज वी जबरदस ड्रामा रोमेंस मूवी थी बात यह अगर इस film की स्टोरी लाइन के बारे में इस film की स्टोरी लाइन में आप सभी को देखने को मिलेगा एक छोटे शहर की लड़की जो की शहर में आती है उसकी मुलाकात होती है एक लड़के से जो की यह वो दोनों आपस में एक दूसरे का सहारा बन जाते हैं और उसके बाद आने वाली सभी चुनूतियां का दोनों मिलकर डटकर सामना करते हैं लेकिन उसके बाद उन दोनों के बीच में सब कुछ सही चला होता है लेकिन उन दोनों के बीच में एक लड़का ट्राइंगल बनने लगता है धीरे धीरे तो उसके बाद क्या क्या होता है क्या इस्तिती जो है पहले जैसी रहती है या नहीं लफ के आन जाने के से उनके बीच में क्या क्या होता है वो सारी चीजे इस फिल्म में काफी बढ़िया तरीके से देखने को मिलती है अगर आप सभी को जबरदस ड्रामा रोमेंस कुछ हट क टरके देखना है तो यह फिल्म कोश्म लेकर तो अबिगाल महीं और पहोत लगा सकते हैं कि यह फिल्म कोकशना यह जब जबरदस्त पास अब लगी मुझे आगर आप देखना चाहते हो तो गयां ऊफier अफ प्माने 적र में यह फ Unlike लेबल हो चुगी है लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आप सभी को ज़रु देखना चाहिए नमपो वन पर एट पॉइंट नाइन एमडीबी रेटिंग के साथ आती है टेम्ट राजा जो कि यार एक अडल्ड कोमेडी रोमेंस मूवी है जी हां ग मैं इस अकेले में ही इस फिल्म मूई को देखना बात किजें अगर इस फिल्म की स्टॉरी लाइन के बारे में आप सभी को देखने को मिलेगा दो दोस्त जो कि अपनी गरफेंट के साथ एक घर में रुकते हैं लेकिन उसके बाद उनके बीच में कुछ ऐसा होता है जिसके जिसके लिए उन्हें साबित करना होता है कि वो दोनों चाहिए वो यह किल्म महिला को खुश करने के लिए तयार है या नहीं तो यही कुछ इस फिल्म की बेसिक सी स्टोरी लाइन है कुछ ओकर्डनेस आ रही है मुझे है क्योंकि पहली बार ऐसी तरह की कुछ फिल्म मैंने इस लिस्ट में डाली अपनी किसी वीडियो में है इस तरह की पहली बार कोई मूवी डाली है तो गाईज अगर आप सभी को अडल्टे हो सीन देखने हो कोई प्रोब्लम नहीं है छोटे मोटे होंगे ज़्यादा नहीं देखने कों मिलते हैं तो गाईज तो यह फिल्म देख सकते हो यूट्यूब पर हिंदी में अविलेबल ले लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन बोक्स में भी दे दिया है तो गाईज यही थी साउट की वो पांच फिल्म में जो कि अभी हाल फिल्हाल में रिलीस भी हैं तो गाईज इन में से आपने किस-किस फिल्म को पहले से देख लिया किन-किन फिल्म को अब आप देखने वाले हो और कौन सी फिल्म आपको बेस्ट लगी सभी चीज़े आप हमें कॉमेंट बोक्स में कमेंट करके बता सकते हो और गाईज यार टेलिग्राम चैनल को जोईन करना बिल्कुल भी मत बूलना वहाँ पर आप सभी को सभी तरह की मुवीज जो है वो प्रोवाइड करा दी जाती है वो भी जबरतस्त कॉलिटी के साथ तो टेलिग्राम चैनल को जोईन करना बिल्कुल भी मत बूलना लिंक आप सभी को description box में दे दिया है तो यार आज की इस वीडियो में बस इतना है अगर आप सभी को वीडियो पसंद आई हो तो like करना है यार बिल्कुल भी मत बूलना अगर आप चैनल पर नहीं हो तो यार सबस्क्राइब कर लेना क्योंकि ऐसे वीडियो से हमाँ में चैनल पर लेके आते रहते हैं सो गाइस मिलता हैं सभी से एक और नेक्स वीडियो में तब तक है यार गुट बाई